नमस्कार दोस्तों, मैं आज लेकर आई हूँ एक और हेल्दी रेसिपी जिसे मैंने लेफ़्ट ओवर तरबूज के छिलके से बना करके तैयार किया है। पिछले हफ्ते भी मैंने कई रेसिपीज़ दी हैं तरबूजे के छिलके की, जिन्हें आप सभी ने बहुत पसंद किया है। तो आज मैं इसे बनाने जा रही हूँ मूंग की दाल के साथ, जो बनकर बेहद स्वादिष्ट तैयार हुआ है। तरबूजे का छिलका जैसे आप सभी जानते हैं बड़ा ही Fiber Rich है, जो हमारे पेट के लिए बड़ी फ़ायदेमंद है। तो स्वागत है आप सभी का अपने channel homemade recipe by Sunita Singh में। आइए बनाते हैं तरबूजे के छिलके की सब्ज़ी मूंग दाल के साथ। इसे बनाने के लिए दोस्तों ये मैंने तरबूज लिया है। गर्मियों में सभी घर में तरबूज आता ही है। ये लगभग ढाई किलो का तरबूज है। इसे मैंने साफ धो करके लिया है और अब मैं इसे कट करके देखती हूँ। देखिए कितना लाल निकला है। इसका लाल पोर्शन हम सभी खा लेते हैं, जो इसके छिलके होते हैं इसे हम फेंक देते हैं, जबकि छिलके में बहुत ज़्यादा फाइबर होता है। तो मैंने ये छिलके हैं, इन्हें इस तरीके से छोटे-छोटे स्ट्रिप्स में कट कर लिया ताकि इन्हें मैं आसानी से पील कर सकूं। तो देखिए मैं इन छिलकों को इस तरीके से पील कर लिया है। पील करने के बाद इन्हें मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। तो देखिए मैंने सभी छिलके को पील करने के बाद छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। क्योंकि इसे हम मूंग की दाल के साथ बनाने जा रहे हैं तो ये मैंने तीन चौथाई कटोरी मूंग की धुली हुई दाल ली है। ये वज़न में लगभग 200 ग्राम है। इसे मैंने एक बॉल में डाल करके दो तीन बार साफ पानी से धोने के बाद देखिए इसे मैंने धो करके रख लिया। इसे भिगोने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने कुकर में लगभग दो टेबल स्पून सरसों का तेल लिया। देखिए मैंने बहुत कम तेल लिया है, ज़्यादा तेल लेने की ज़रूरत नहीं है। तेल गर्म होने पर आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और दो पिंच मैंने हींग डाल दी। हींग मेरी बहुत स्ट्रॉन्ग है, यदि आपकी कम स्ट्रॉन्ग है तो ज़्यादा डाल सकते हैं। एक तेज़पत्ता और दो लाल साबुत लाल मिर्च को इस तरीके से तोड़ करके डाल देंगे। इससे तड़का लगाते हैं तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब छिले हुए तरबूज के छिलके के हम जो कट करके रखे हैं उन्हें डाल देंगे। साथ में जो मूंग की दाल धो के रखी थी उसे भी डाल देंगे और धीमी फ्लेम पर थोड़ी देर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि तड़का इसमें अच्छी तरह से कोट हो जाए। तो देखिए तड़का मूंग दाल पर और तरबूज के छिलके पर अच्छे से कोट हो गया है। अब हम मसालों में स्वाद के अनुसार एक चम्मच नमक डाल देंगे, चौथाई चम्मच काला नमक डाल देंगे। काला नमक डाइजेशन में हेल्प करता है। उसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। सब्जी के कलर को बढ़ाने के लिए ये आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च रंग अच्छा होता है लेकिन खाने में तीखी नहीं होती है। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे लगातार इसी तरीके से चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। ऐसा करने से मसाले अच्छी तरह से भुन जाते हैं, उससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा बन करके तैयार होता है। देखिए सभी मसाले अच्छे से मिल गए हैं। अब जितनी हमने दाल ली थी उतना ही पानी यानी तीन चौथाई कटोरी हमने पानी ले लिया, उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब मिलाने के बाद हम कुकर की लिड लगा देंगे। एक सीटी आने तक तेज़ फ्लेम पर, उसके बाद धीमी फ्लेम पर तीन मिनट और पकने देंगे और फिर उसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और प्रेशर उसमें बनी रहने देंगे। देखिए प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो चुकी है। आइए मैं लिड खोल करके दिखाती हूँ। देखिए हमारी मूंग दाल और तरबूज के छिलके की सब्ज़ी बन करके तैयार है। अब इसमें आधा चम्मच garam masala डाल देंगे और इसके टेस्ट को टेंगी बनाने के लिए आधा नींबू का रस डाल देंगे, इससे जायका बढ़ जाता है।
ये कुछ हरी मिर्चें इसे लंबाई में कट करके डाल देंगे, जिसे खाना है खाएंगे और जो नहीं खाएंगे इसे हम निकाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। लीजिए हमारी मूंग दाल तरबूज छिलके की सब्ज़ी बन करके तैयार है। तैयार सब्ज़ी को सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। देखिए मेरे घर में इस सब्ज़ी को सॉफ्ट खाना पसंद करते हैं। यदि आप बिखरी बिखरी या खिली खिली सब्ज़ी खाना चाहते हैं तो आप इसे कढ़ाई में पकाइएगा तो मूंग की दाल इस तरीके से मिली मिली नहीं बनेगी। अब सर्विंग बाउल में निकालने के बाद हमने इसे हरी मिर्च और पुदीने की पत्ती से गार्निश कर दिया है। पुदीना मैंने अपने गमले में लगाया हुआ है, उससे फ्रेश पत्तियां डाल करके इसमें डालते हैं तो जायका और ही बढ़कर आ जाता है। तो फ्रेंड्स, अगली बार आप तरबूजे के छिलके को मूंग की दाल के साथ बनाइएगा और गर्मा गर्म रोटी के साथ खाने का आनंद उठाइएगा और बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।